हाँ तो बच्चों आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आ, क्या बोल रहा है ये, find all the zeros of polynomial two x to the power four minus three x की power three minus three x square plus six x minus two if two zeros are this. क्या बोलना चाह रहा है कि इसके सारे जीरोस निकालने हैं हमें अगर दो जीरोस दे रखे हैं। पहली तो सबसे बड़ी बात कि जितनी हाईएस्ट पावर होती उतने जीरो आते हैं, उतने आंसर आते हैं। यहाँ पर हाईएस्ट पावर x की क्या है, फोर है, तो आंसर भी कितने होने चाहिए, फोर। दो जीरोस हमें दे रखे हैं, यानी दो इसके सॉल्यूशन दे रखे हैं, x की दो वैल्यू दे रखी है, इसका मतलब दो और निकलेंगे, ठीक है। इस टाइप का एक क्वेश्चन हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा ही आएगा। दो क्वेश्चन मैं करा रहा हूं और तीन तुम्हें दे रहा हूं, तो बड़े अच्छे तरीके से तुमने करने, हंड्रेड परसेंट आता है जो दो मैं करा रहा हूं और जो तीन तुम्हें दे रहा हूं, बस ये पांच क्वेश्चन करने, इस टाइप का एक जरूर आएगा फोर मार्क्स के क्वेश्चन में, ठीक है, या फाइव मार्क्स में भी आ सकता है। ये क्या बोल रहा है, फाइंड ऑल द जीरोस, इसके सारे जीरोस निकालो अगर इसके दो जीरोस दे रखे हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं इस टाइप के क्वेश्चनों में दो जीरो लिख लेते हैं। एक x की वैल्यू दे रखी है रूट टू, ये लिखा मैंने, और दूसरी x की वैल्यू दे रखी है हमारे पास माइनस रूट टू। पहले इक्वेशन बनानी, तो जो x की वैल्यू दे रखी है उनको लिख लो आप ब्रैकेट में। तो x इस वाले टू को हम इधर लाएंगे तो इधर आके हो जाएगा माइनस का रूट टू, और इस वाले x को हम बेटा इधर की तरफ लाएंगे तो आएगा x plus का रूट टू। अब यहां पर फॉर्मूला कौन सा लग रहा है, a माइनस बी और a प्लस बी। सबको पता होगा a माइनस बी और a प्लस बी होता है a square minus b square. तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाता है, यानी इक्वेशन बन गई एक्स स्क्वायर माइनस टू। तो पहला काम तो आपका ये है कि आपने एक इक्वेशन बना देनी है, ठीक है, यहां तक मेरे ख्याल से सबको आ गया होगा। अब दूसरा काम क्या है बेटा, हमने इसको ना, ये जो इक्वेशन बनेगी इसको हमने पूरे क्वेश्चन से डिवाइड करना है, यानी एक्स स्क्वायर माइनस टू से हमें डिवाइड करना है कौन सा नंबर, टू एक्स की power four minus three x की power three minus three x square plus six x minus two, ये डिवाइड करना है। अब डिवाइड करना है तो सबसे पहले हम देखेंगे टू एक्स की पावर फोर चाहिए, एक्स स्क्वायर को मैं किससे करूं, टू एक्स की पावर फोर आ जाए। देखो एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू एक्स की फोर आ जाए, तो एक तो टू चाहिए और एक्स की यहाँ पर क्या चाहिए हमें, फोर चाहिए, और यहाँ पर क्या है एक्स का स्क्वायर है, तो यहाँ पर फोर लाने के लिए हमने क्या करा, स्क्वायर कर दिया, ताकि अब अगर मल्टीप्लाई करो तो आएगा टू और एक्स की पावर टू और टू फोर हो गया, मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाते हैं। फिर इसको भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई इन दोनों को करना पड़ेगा, दोनों को, तो टू को इससे करेंगे तो टू टू जब फोर एक्स स्क्वायर, तो इसको इसके नीचे लिखेंगे, सेम पावर के नीचे सेम पावर आनी चाहिए, आपने बड़े ध्यान रखना बहुत ज्यादा। तो यहाँ हम नीचे वालों का साइन चेंज करते हैं, साइन सिर्फ नीचे वालों का चेंज होता है।
जैसे हमने साइन नीचे ऊपर वाला को साइन मत चेंज करना है ना, तो नीचे वाले का साइन चेंज करेंगे तो ये प्लस और ये माइनस हो गया, ये कैंसिल हो जाएगा प्लस माइनस। जब प्लस माइनस कैंसिल हो गया तो फिर इसको ऑर्डर में लगाएंगे तो ये बचा हमारे पास यहाँ पर माइनस का थ्री एक्स की पावर थ्री बचा हुआ है और ये प्लस फोर हो चुका है, प्लस फोर और माइनस थ्री, देखो प्लस फोर है नीचे और ऊपर है माइनस थ्री, तो आएगा प्लस का वन एक्स स्क्वायर है ना, बाकी सिक्स एक्स और माइनस टू ये बचा हुआ है। माइनस थ्री एक्स की पावर थ्री आना चाहिए। एक्स स्क्वायर को किससे मल्टीप्लाई करें कि माइनस थ्री आ जाए, एक तो माइनस थ्री से करूंगा और हमें चाहिए एक्स की पावर थ्री और हमारे पास यहाँ एक्स स्क्वायर है तो एक्स से कर दूंगा, तो यहां पर आ जाएगा माइनस थ्री एक्स की पावर थ्री हो जाएगा। और बेटा टू को माइनस थ्री से करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स एक्स आएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो एक्स के नीचे लिखेंगे हम एक्स, एक्स के नीचे ये। फिर हमने साइन चेंज करे, साइन चेंज करते ही हमारे पास क्या हो जाता है, कैंसिल हो जाएगा, यानी ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट कैंसिल। अब हमारे पास बचा क्या है नीचे, ये कैंसिल हो गया, बच क्या गया हमारे पास, एक बच गया एक्स स्क्वायर और एक बच गया माइनस का टू, ये बचा है। तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करें, एक्स स्क्वायर आ जाए तो इसको करना पड़ेगा वन से, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा बेटा ये वन को करेंगे एक्स स्क्वायर से तो आएगा एक्स स्क्वायर और ये आया माइनस टू, ये और ये हमारे पास कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हुआ। अब रिमाइंडर जीरो, इस टाइप के क्वेश्चनों में हमारे पास रिमाइंडर सिर्फ क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। इस चीज का आपने बहुत ध्यान रखना कि रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। जब आप इसको डिवाइड कर लोगे तो जो इसका क्वेश्चन आएगा, जो आपने डिवाइड करके जो ये आंसर आया ये वाला, ये जो सॉल्यूशन बना हमारे पास, ये हमारे पास क्या बना, two x square minus three x plus one. देखिए जरा मैं यहाँ लिख रहा हूँ, लास्ट टॉप टॉप कॉर्नर पे देखना आपने, हमारे पास इसको सॉल्व करके जो सॉल्यूशन आया वो हमारे पास ये आ गया। अब आपने क्या करना है, इसके फैक्टर बना देने तो आपको आंसर मिल जाएगा। कैसे, two x square, two one जा टू, तो minus two x minus x plus one, इन दो को लो, इन दो को, इन दोनों में से आपने टू एक्स कॉमन लिया, या आया x minus one, minus one common लिया, या आया एक्स माइनस वन, तो एक बार आ गया एक्स माइनस वन और एक बार आ गया हमारे पास टू एक्स माइनस वन। ठीक है, ये मैं थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ, आपको क्लियर नहीं दिखेगा यहाँ पर। हाँ, एक बार हमारे पास आया x माइनस वन और दूसरी बार हमारे पास क्या आ गया टू एक्स माइनस वन, तो x की वैल्यू आ गई वन और दूसरे x की वैल्यू आ गई वन बाई टू। ये हमारे सॉल्यूशन आ गए वन और वन बाई टू। क्लियर हुआ आप लोगों को ये वाला क्वेश्चन?
तो मेरे ख्याल से ये वाला क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। उसके बाद बेटा सेम टाइप से हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है उसी पैटर्न का, लेकिन यहाँ पर थोड़ा अपॉन वाला है, इसलिए बच्चे कई बार गड़बड़ कर देते हैं। उसने बोला है find all the zeros of polynomial three x to the power four minus six x cube minus two x square minus ten x minus five if two zeros are this. ये दो जीरो दे रखे हैं। कहां से शुरू करते हैं हम इस क्वेश्चन को, जो आंसर दे रखे हैं x का एक जीरो, ए नहीं एक आंसर है फाइव बाई थ्री, x का दूसरा जीरो यानी दूसरा आंसर है minus root five by three, यही हमारे पास। अब मैं क्या करूंगा, x इसको इधर लाऊंगा दूसरी तरफ, तो यह आएगा हमारा minus root five by three, और यहां पे लूंगा तो आएगा x, इसको इधर लाएंगे तो आएगा प्लस का रूट फाइव बाई थ्री। फिर बेटा वही formula a minus b a plus b, a minus b a plus b, वो होता है ए स्क्वायर यानी x का square minus root five by three का स्क्वायर, यह है हमारे पास। तो हमारे पास यहाँ पर आया बेटा एक्स स्क्वायर और इससे रूट कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर से, तो आएगा माइनस फाइव बाई थ्री, ये आया। इसको अभी देखो क्या हुआ, हमारे पास इक्वेशन बनी x square minus five by three, ये बनी। तो इसको ना अभी भी डिवाइड करने में मुश्किल होगी, तो हम इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इनका एलसीएम लेते हैं थ्री, यहाँ आया three x square minus five, ये आएगा, एलसीएम लिया इन दोनों का, इक्वल टू में जीरो रखो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो आएगा x three x square minus five equal to zero, यानी इक्वेशन बन गई three x square minus five. अब इसके बाद हमने इसको डिवाइड करना है, यहां पर करते हैं हम three x square minus five से हमने डिवाइड करना पूरी इक्वेशन को, ठीक है, इससे हमने डिवाइड करना पूरी इक्वेशन। इक्वेशन क्या थी हमारे पास, थ्री एक्स की power four plus six x cube, three x की power four plus six x cube ये थी। फिर क्या थी बेटा, माइनस ये थी, सॉरी हाँ, थ्री एक्स की power four plus six x cube minus two x square minus ten x minus five, minus two x square minus ten x और माइनस फाइव। तो जरा इसको डिवाइड करते हैं वन बाय वन। डिवाइड आप लोगों को ऐसे आता है, फिर भी देखो हमें थ्री एक्स की पावर फोर चाहिए, यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर है, तो मेरे को किससे करना पड़ेगा, एक्स स्क्वायर से। थ्री तो है ही हमारे पास, अब एक्स स्क्वायर और एक्स स्क्वायर हो जाएगा एक्स की पावर फोर, माइनस फोर को इससे करेंगे तो आएगा माइनस, सॉरी माइनस फाइव को एक्स स्क्वायर से करेंगे तो माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। इसके नीचे नहीं आ सकता बेटा, इसके नीचे नहीं आ सकता, क्यों, सेम पावर के नीचे सेम पावर आने चाहिए, तो इसी के नीचे आएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। नीचे वालों के साइन चेंज करते हैं, ये माइनस हुआ और ये प्लस हुआ, हमेशा नीचे वालों के साइन चेंज, ये कैंसिल हुआ, बचा मेरे पास बेटा सिक्स एक्स क्यूब, एक तो ये बचा हुआ है, प्लस का फाइव और माइनस का टू, प्लस का फाइव और माइनस का टू, प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक माइनस और प्लस होता है तो माइनस होता है और बड़े नंबर का साइन आता है। बाकी बचा बेटा minus ten x and minus five. अब मेरे को चाहिए सिक्स एक्स की पावर थ्री चाहिए, तो मैं थ्री को एक तो करूंगा टू से, थ्री टू जा सिक्स, और एक करूंगा एक्स से, तो ये आ जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर और एक्स, एक्स क्यूब हो जाएगा, और फाइव टू जा आ जाएगा बेटा माइनस टेन एक्स, एक्स के नीचे एक्स आएगा, सेम पावर के नीचे सेम पावर, ये ध्यान रखना है। ये कैंसिल, ये कैंसिल, बचा बेटा three x square minus five. अब हमारे पास चला जाएगा ये प्लस वन से, तो ये आएगा three x square minus five, ये प्लस ये माइनस, ये कैंसिल हुआ जीरो, रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। अगर रिमाइंडर जीरो नहीं आता तो समझो आपने कहीं ना कहीं गलती कर दी। अब मेरे पास ये सॉल्व करके जो इक्वेशन बनी वो बनी x square plus two x और प्लस वन। फैक्टर करो तो ये आएगा हमारे पास वन आना चाहिए मल्टीप्लाई करके, और वैसे टू, तो वन वन जब वन बनेंगे तो आएगा x square plus one x plus one x plus one. इन दो को लो, इन दो को एक्स कॉमन, यहाँ बचा x plus one plus one common, यहाँ बचा एक्स प्लस वन। तो इन दोनों को एक बार लिखते हैं हम इन दोनों को, तो एक बार आया बेटा एक्स प्लस वन और दूसरी बार भी क्या आ गया एक्स प्लस वन, यानी x की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस वन और दूसरे x की वैल्यू भी क्या आ गई माइनस वन। तो ये बाकी के दो आंसर आ गए। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुए होंगे। अब बेटा जैसे मैंने आपको ये क्वेश्चन कराए ना, इसी बेस पे आपका ये होमवर्क है। ये होमवर्क करना आपने तीन क्वेश्चन करने हैं। पहला है find all the zeros of the polynomial x to the power four minus three x to the power three minus x square plus nine x minus six. If two zeros, इसके दो जीरोस दे रखे माइनस रूट थ्री और प्लस रूट थ्री, एक ये है। दूसरा है find all the zeros of the polynomial two x की power four minus two x cube minus seven x square plus three x plus six if two zeros are root three by two and minus root three by two, एक ये है। तीसरा है if find if two zeros of the polynomial, ये पॉलिनोमियल है, इसका दो जीरोस दे रखे हैं two plus minus root three, इसका मतलब होता है एक बार टू प्लस रूट थ्री दे रखा है और एक बार टू माइनस रूट थ्री दे रखा है। Two plus minus root three यानी ये दो जीरो दे रखे हैं। फाइंड ऑल द जीरोस। तो ये क्वेश्चन आपने इसी पैटर्न पे करने, आई होप आपसे हो जाए, अच्छी तरह से करना, ना हो तो आप मेरे से पूछ लेना। So thank you very much, आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी की क्लास कर लेते हैं। Thank you.